Welcome in Ummul Madaris Model School. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How are you? Hope so you all are fine. Unit number two cell division का last topic examples of inheritable characters page number twenty six जो है वो आज हम डिस्कस करते हैं। First of all define inheritable characters या what are inheritable characters. जो बेटा inheritable characters को हम डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। Such characters that are transmitted from one generation to next generation, ऐसे करैक्टर्स जो कि पेरेंट से नेक्स्ट ऑफ स्प्रिंग में ट्रांसमिट होते हैं उन्हें हम inheritable characters कहते हैं। और इसकी एग्जांपल्स में हमने eye colour, hair colour, intelligence, height, ये चीज़ें जो हैं वो पढ़ ली हैं। अब फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम देखते हैं कि why eye eye colour is called inheritable character. Eye colour को हम inheritable character क्यों कहते हैं? ठीक है, तो बेटा inheritable characters जो हैं वो वो वाले करैक्टर्स हैं जिन्हें जीन्स कंट्रोल करती हैं। ठीक है, यानी inheritable characters जो हैं वो कंट्रोल्ड होते हैं by a pair of gene. For example अगर हम आई कलर की बात कर रहे हैं तो हमारा आई कलर जो है वो एक स्पेसिफिक जीन का पेयर है जो कि आई कलर को कंट्रोल कर रहा है। और वो कैसे कंट्रोल करता है? Genes control production of brown pigment. ठीक है, ब्राउन पिगमेंट की प्रोडक्शन को जो है ये जीन का पेयर कंट्रोल करता है। और ये ब्राउन पिगमेंट कहाँ प्रोड्यूस होता है? In the iris of eyes. अब what is iris? Human eye में कलरफुल जो पार्ट है, ठीक है, उसे कहते हैं iris. If genes work and produce more pigment, अगर तो वो स्पेसिफिक जीन्स अपना काम कर रही है और ज़्यादा पिगमेंट जो है वो प्रोड्यूस कर रही है तो आइज़ का जो कलर है वो क्या होगा? ब्लैक। ठीक है, यानी जीन का पेयर जो कि production of brown pigment in the iris of human eye को कंट्रोल कर रहा है, अगर तो वो जीन्स का पेयर अपना काम फुली या एफिशिएंटली कर रहा है तो वहाँ पे कलर जो है वो क्या होगा? ब्लैक कलर होगा। वेरी लेस पिगमेंट, और अगर जो पिगमेंट है वो बहुत थोड़ा प्रोड्यूस हुआ है, ठीक है, ब्राउन पिगमेंट बहुत थोड़ा सा प्रोड्यूस हुआ है, तो उसके नतीजे में जो आइज़ का कलर होगा वो क्या होगा? Light brown, light brown colour of eyes. इसी तरह ब्लू, ग्रीन, हेजल कलर जो हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं? Develop due to the production of brown pigment in different amounts, यानी डिफरेंट अमाउंट में। अगर हमने आई कलर देखा कि लाइट ब्राउन कैसे होता है, जब पिगमेंट जो है वो बहुत कम जो है वो प्रोड्यूस होगा। इसी तरह डिफरेंट अमाउंट्स में ये पिगमेंट प्रोड्यूस होने के नतीजे में आइज़ के कलर जो है वो क्या होते हैं? डिफरेंट कलर की जो आइज़ जो है वो इस तरह से हमें ये देखें जैसे पिक्चर में नज़र आ रहा है, डिफरेंट कलर्स नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इसमें जो ब्राउन पिगमेंट है वो डिफरेंट अमाउंट्स में जो है वो प्रोड्यूस हुआ है और उसे कंट्रोल किसने किया है, जीन्स के पेयर ने। नेक्स्ट है हमारे पास अटैच्ड एंड डीटैच। डीटैच के बेटा स्पेल देख लें, डी ई और उसके आगे टैच लिखना है, T A C H E D, attached and detached ear lobes. अब यहाँ पे अटैच का मतलब क्या होता है, जुड़ा होना, एंड डीटैच मतलब फ्री, ठीक है, जो जुड़ा हुआ नहीं है। अब इसमें देखते हैं कि जो ईयर लोब्स हैं वो अटैच होते हैं with side of face while others have free. अब ईयर लोब्स जो हैं वो किसे कहते हैं, ईयर लोब्स ये देखें हमारे कान के नीचे ये छोटा सा जो हिस्सा है, कुछ लोगों के ये फेस के बिल्कुल साथ जो है वो अटैच है, ठीक है, जिस तरह से इसमें आपको नज़र आ रहा है, और कुछ में ये फ्री होता है, जैसे मोस्टली लोगों में ये फ्री ही होता है। अब आप खुद, अ, अपने जो है वो कान को हाथ लगा के देखें कि आपकी अटैच है या फ्री ईयर लोब्स आपके हैं, ठीक है, यानी मोस्टली लोगों के ये फ्री ही होते हैं, लेकिन कुछ लोगों में जिनमें जीन्स का वो पेयर जो कि इस करेक्टर को कंट्रोल कर रहा है वो अपना काम नहीं करता, तो उसमें ये फेस के साथ क्या होते हैं, अटैच होते हैं। तो बेटा this is also, ये वाला करेक्टर भी जो है ये भी कंट्रोल कौन करता है, जीन्स कंट्रोल करते हैं। When said jeans, अब सेड जीन्स यहाँ पे क्या मतलब है इसका, स्पेसिफिक जीन्स जो कि इस करेक्टर को कंट्रोल कर रही है, जब वो अपना काम करती है तो ये फ्री होती है, ठीक है। तो ईयर लोब्स क्या होते हैं, फ्री होते हैं, लेकिन कुछ लोगों में जिनमें ये जीन अपना काम बिल्कुल नहीं करती तो उनके फेस के साइड पे ये अटैच ही रहता है, ठीक है। अब आज हमने दो टॉपिक्स पेज नंबर 26 से, यानी लास्ट टॉपिक है हमारा ये यूनिट नंबर 2 का, ये हमने अंडरस्टैंड किया है। तमाम स्टूडेंट्स ने इसे अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना है, याद करना है। इसके अलावा वर्कशीट का, अ, असाइनमेंट का एक पेज जो है वो आपने सोल्व करना है और एक लॉन्ग क्वेश्चन आपने नीट नोटबुक पे राइट करना है, ठीक है। और अपना काम जी सूट पे सेंड करना है। Thank you, अल्लाह हाफिज़।